बिहार के samastipur जिले के एक 12 साल के बच्चे ने एक ऐसा कमाल कर दिया है जिसके प्रतिभा को देखकर हर कोई हैरान है। और वही बच्चा अभी हमारे साथ आप देख सकते हैं जिसने अपनी जुगाड़ से कमाल का एक jcb बना दिया है।
अभी तो हम फोम का बना रहे हैं।
हाँ।
अगर सरकार से हमको भी सपोर्ट और मिला तो हम और कुछ बनाएँगे।
बाबू ये बताइए कि आपके पिताजी क्या करते हैं?
मजदूर हैं, राजमिस्त्री का काम करते
राजमिस्त्री का काम करते हैं। तो और साथ में यहाँ पर ट्रैक्टर और ट्रॉली भी देख सकते हैं जो मिट्टी को jcb के द्वारा उठा के बड़ा ही आसानी के साथ ट्रॉली में जो है रख दिया जाता है। आप बाबू ये बताओ कि jcb किसने बनाया है?
हमने बनाए हैं।
अच्छा, jcb आपने बना दिया है। आ, ये बताइए कि ये jcb कौन सा है, आ, कैसे काम करता है?
ये jcb है, सिरिंज से काम होता है।
हम्म। अच्छा, सिरिंज से काम करता है, मतलब ये ऑपरेटिंग करने वाला यहाँ पर जो है बनाए हुए हैं ना।
हाँ।
आ, ये बताइए कि आप, आ, आपका उम्र कितना हुआ?
बारह साल।
12 साल के आप है। 12 साल की उम्र में आइडिया कहाँ से आया कि आप jcb बना दिए?
जहाँ पे मिट्टी खुद रहा था ना, वहीं पे देखने जाते थे ना, आठ दस दिन गए थे देखने के लिए, वहीं पर से समझ समझ के हम इधर बना रहे हैं।
हाँ। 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 अच्छा, इससे पहले जहां पर भी jcb के द्वारा जो है मिट्टी का खुदाई किया जा रहा था वहां जाके देख रहे थे बड़ा ही गौर के साथ, और उसके बाद प्रयास किए कि मुझे भी jcb एक छोटा सा बनाना चाहिए।
हाँ।
आ, ये बताइए कि इसके लिए पढ़ाई किए, ट्यूशन में बताया गया या फिर वीडियो वगैरह देख के सीखे हैं?
नहीं सिखाया नहीं गया है,
हाँ, तो कहाँ से सीखे हैं?
अपने दिमाग से सीखे हैं और
दिमाग से सीखे हैं। कौन से क्लास में पढ़ाई करते हैं?
अभी आठवां में पढ़ते हैं।
आ, सरकारी स्कूल या फिर प्राइवेट में?
सरकारी स्कूल में।
सरकारी स्कूल में पढ़ाई करते हैं, फिर भी आपने jcb बना दिया। लोग कहते हैं कि सरकारी स्कूल के जो बच्चे होते हैं वो उतना तेज नहीं होते हैं। हाँ,
तेज होते हैं ना।
तेज होते हैं। आ देखिए, बहुत सारे लोग को लगता है कि बिहार के सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं होता है, सरकारी स्कूल का जो बच्चा है वो टैलेंटेड नहीं हो सकता है। लेकिन देखिए, सरकारी स्कूल में पढ़ने वाला 12 साल का वो बच्चा जिसने अपने जुगाड़ से कमाल का एक jcb बना दिया है, और इस jcb का तस्वीर जो है काफी वायरल हो रहा है। अच्छा, ये बताइए कि jcb बनाने में क्या-क्या चीज का इस्तेमाल किए?
इसमें फोम का है, सीज और पाइप का और लकड़ी का।
हाँ। हाँ। हाँ, ये सब चीजें लाए कहाँ से?
जहाँ पे मतलब फेंका हुआ था वहाँ पर से।
मतलब जहां भी सिरिंज हो गया और उसके बाद में नीडल, ये सुई, सब कुछ फेंका हुआ था, फेंका हुआ सामान उठा के लाए और jcb बना दिए।
हाँ।
हाँ, और ये फोम वगैरह मार्केट से खरीदे हैं कि ये भी फेंका हुआ ही था?
फेंका था तो हम अब नहीं मिल रहा था तो हम
आ, बनाने में कितना टाइम लगा आपको?
दस दिन लगा है पढ़ाई साथ।
अच्छा, पढ़ाई भी की और पढ़ाई के साथ साथ इसे आविष्कार भी कर रहे थे, तो 10 दिन लगा है बनाने में ना।
हाँ।
और मतलब मन में आइडिया कहाँ से आया कि ये प्रेशर पे काम करता है या फिर क्या चीज़ है?
पहले से हम जानते थे कि सिरिंज से हमें हम न इसको पहले तीस बनाए हुए थे, इसमें ट्रैक्टर वो हम सिरिंज से उठा रहे थे, तो हमको भी आइडिया आया कि jcb से क्यों नहीं उठेगा, देखे करके पहला वाला बनाए थे, काम किया था तो उतना अच्छा काम नहीं कर रहा था।
हम्म हम्म हाँ। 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 हाँ।
दूसरा बन तीसरा है ये मतलब
हाँ। मतलब ये पढ़ाई में पढ़े हैं कि प्रेशर से काम करता है या फिर मन में सोचे आप?
मन में सोचे हैं।
मन में सोचे ना। आज सोचिए कि छोटे छोटे बच्चे को गांव में जिस तरीके से शिक्षा दिया जाता है उसके अनुसार बच्चा जो है ढलने का प्रयास करता है। और ये बचपन से ही कहीं ना कहीं हमेशा अपना दिमाग लगाते रहते हैं कि भाई आखिरकार jcb को देखकर लगता है कि भाई ये काम कैसे करता है, अगर हम भी चाहें तो छोटा सा jcb बना सकते हैं ना।
हाँ।
आ, तो ये बताइए jcb आपका काम कैसे करता है, जरा काम करके बताइए कि कैसे यहाँ पर ये jcb जो है कैसे आ, उठा के मिट्टी को उठा के जो है ट्रॉली पे रख देता है।
सिरिंज से होता है अभी।
ये देखिए, अच्छा सबसे पहले इसे जो है सिरिंज से खींचेंगे ना,
खींचने से मतलब पहला से खींचने से नीचे होगा,
हाँ नीचे होगा, उसके बाद में
दाबने से ऊपर होगा।
अच्छा नहीं, नीचे मतलब दाबेंगे तो ऊपर होगा ना। और मिट्टी को कैसे उठाएंगे, उठा के दिखाइए तो। ये देखिए, वाह वाह, ये jcb से देखिए मिट्टी को बड़ा ही आसानी के साथ उठा रहे हैं और उसके बाद ट्रॉली में मिट्टी को डालना है, कैसे डालेंगे? ये देखिए ट्रॉली में जो है मिट्टी को डाल दिए, वाह बहुत बढ़िया। आ देखिए बहुत सारे लोग को लगता है कि बिहारी बच्चे में, गांव के बच्चे में प्रतिभा नहीं होता है, लेकिन देखिए अगर गांव के बच्चे को भी उस तरीके से गांव में शिक्षा दिया जाए तो गांव का बच्चा भी कमाल कर सकता है। जब इतना कम संसाधन के बावजूद आप इतना अच्छा jcb बना दिए हैं, और भी आपके पास पैसा हो तो और भी बहुत कुछ आविष्कार कर सकते हैं।
हाँ, अभी तो हम फोम का बना रहे हैं।
हाँ,
अगर सरकार से हमको भी सपोर्ट और मिला तो हम और कुछ बनाएंगे।
अच्छा, सरकार से सपोर्ट मिला तो आगे और कुछ भी आविष्कार करेंगे।
हाँ।
आप बाबू ये बताइए कि आपके पिताजी क्या करते हैं?
मजदूर हैं, राजमिस्त्री का काम करते।
राजमिस्त्री का काम कर रहे हैं। कुछ लोगों से हम बात करेंगे, क्या कहेंगे इस बच्चे को प्रतिभा को देखकर?
अच्छा कहेंगे अच्छा कहेंगे।
हाँ, मतलब इतना छोटा बच्चा है फिर भी दिमाग लगा के कमाल का jcb बना दिया, ये बहुत बड़ी बात है।
बहुत बड़ी बात है।
हाँ, लोग कहते हैं कि गांव क्या बहुत मेहनत करता है ना।
दिमाग लगाता बहुत मेहनत से। हाँ बहुत मेहनत से ही दिमाग लगा के बनाते रहता है।
हाँ, आप लोग तो हमेशा देखते रहते होंगे कि जहाँ भी, जैसा कि बोल रहा है कि बाहर जाके jcb देखा कैसे काम करता है, फिर उसके बाद में अपना दिमाग लगाना शुरू कर दिया।
हाँ वही देख करके बनाया बनाते रहता है हर हमेशा कुछ न कुछ करते स्कूल गया स्कूल से आया बनाते रहता है।
हाँ, मतलब स्कूल जाता है, पढ़ाई के साथ साथ आविष्कार भी करते रहता है ना।
हाँ हाँ।
और बाकी बच्चे को भी कहीं ना कहीं ऐसे बच्चे से सीखना चाहिए। क्या आ, क्या कहेंगे देखकर?
सही बात है। बच्चा बच्चा को मनोबल बनाया जाए इस पर सरकार को सहयोग चाहे बच्चा को आगे बढ़े।
आप लोग चाहते हैं कि बच्चे को जो है सरकार की तरफ से कुछ सपोर्ट मिले तो और आगे बढ़ेगा।
आगे बच्चा आगे बढ़ेगा कोई अपना पैर पर खड़ा हो जितना दिमाग बच्चा को भी है आगे बढ़ते जाएगा बच्चा।
हाँ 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 हाँ। आ, चलिए बाकी आप देख सकते हैं कि गांव के लोग जहां भी जो है बच्चा अपना jcb को लेके जा रहे हैं, लोग कहीं ना कहीं देखने के लिए लोग जो है कहीं ना कहीं भीड़ इकट्ठा हो जा रहा है, क्योंकि लोग भी देखकर हैरान हैं। आ, चाचा क्या कहना चाहेंगे देखकर?
ये बच्चा का प्रतिभा देख करके तो हम लोग खुद गाँव वाले हैरान हैं।
अच्छा, देखकर प्रतिभा हैरान है एकदम ना, ये कैसे jcb बना दिया, एकदम jcb जैसा काम कर रहा है।
ये हाँ। जी हाँ, लेकिन अब इसको बढ़ावा देने के लिए तो आप लोगों को ज़रूरत है।
हम लोग तो दिखा रहे हैं बच्चे को टैलेंट को, लेकिन सरकार चाहे तब ऐसे बच्चे आगे।
सरकार से दिलवाइए इस बच्चे को जिससे मनोबल बढ़े यारे और आगे बढ़े। हाँ।
आ सोचिए कि जब 12 साल की उम्र में बच्चा जो है अपनी जुगाड़ से छोटा सा jcb बना सकता है, वो भी संसाधन की कमी होने के बावजूद। तो सोचिए कि इस बच्चे को अगर सपोर्ट मिलता है, सरकार की तरफ से मदद किया जाता है, तो और भी कुछ आविष्कार कर, कर सकते हो।
हाँ बहुत कुछ करेंगे।
पढ़ाई में मन लगता है कि नहीं?
हाँ लगता है पर अभी सब नहीं करेंगे।
हाँ, अभी सब नहीं करेंगे, काहे?
उतना नहीं करेंगे हम।
क्यों? मतलब इतना अच्छा आविष्कार कियो, बोले कि अब नहीं करेंगे।
पढ़ाई पर उतना ध्यान नहीं जा रहा है इसीलिए।
नहीं तो पढ़ाई के साथ साथ ही आविष्कार भी करते रहना है, पढ़ाई को नहीं छोड़ना है। अच्छा, स्कूल में पढ़ाई होता है कि नहीं सरकारी स्कूल में जहाँ जाते हो?
हाँ पढ़ाई होता है।
होता है। चलिए, बाकी बिहार के samastipur के दलसिंह सराय में पहुंचे थे, जहां पर मुझे पता चला कि 12 साल का एक बच्चा जो सरकारी स्कूल में पढ़ाई करता है और उसने अपनी जुगाड़ से एक jcb बनाया है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस बच्चे की प्रतिभा को आप तक दिखाया जाए, ताकि आप लोग वीडियो को शेयर कीजिए, ताकि सरकार की तरफ से बच्चे को कुछ सपोर्ट मिले और आगे ये बच्चा जो है और भी बहुत सारे चीज़ों का जो है कहीं ना कहीं आविष्कार कर सकें। बाकी गांव के इस बच्चे के प्रतिभा को देखकर आप लोग क्या सोचते हैं, अपनी राय हमें जरूर दें। आप हमारे साथ जुड़े रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।